Good evening all, welcome to Learners Academy. Very happy new year to all of you. Okay, so this is official the first class of two thousand twenty-three of your batch. वैसे तो हो चुकी है चौथी पांचवी क्लास है इस साल की मेरे लिए, बाकी आपके बैच की ये फर्स्ट क्लास है। एंड the new chapter, तो न्यू ईयर न्यू बिगिनिंग, और ये साल आपके लिए बड़ा यादगार रहने वाला है। क्यों? क्योंकि ये ना ये तो कोरोना वायरस तो कोरोना वायरस तो वो हो गया, मतलब बोरिंग हो गया बहुत, मतलब आता ही रहता है जाता ही रहता है, मेहमान की तरह हो गया, आता रहता है जाता रहता है। जैसे नहीं होते वो बुआ जी फूफा जी गर्मियों में आ जाते हैं छुट्टियों में। ओके लाइफ इसलिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए एक्साइटिंग रहेगा और हर पूरी जिंदगी भर ता उम्र आपको याद रहेगा, because इस साल बोर्ड्स क्लासेस हैं, बोर्ड क्लासेस हैं आपके। You are going to enter tenth board, याद रखना। सी बी एस ई नहीं है, नो not sure, अभी तक पक्का नहीं है। और सुनो मेरी बात सुनो, अगर सी बी एस ई वो स्ट्रक्चर नहीं है तो भी बोर्ड क्लास तो मानी जाएगी। हो सकता है कि वैल्यूएशन करने का तरीका चेंज हो जाए, रिटर्न एग्जाम ना हो, कुछ और तरीके से वैल्यूएट हो, लेकिन बोर्ड क्लास तो रहेगी ना आपकी। और पूरे स्टूडेंट कैरियर में कॉलेज को भी मिला लो चाहे से, उसमें सबसे एक्साइटिंग और जिंदगी भर याद रहने वाली क्लास बोर्ड क्लास होती है, याद रखना। इसलिए two thousand twenty three is a special year for all of you. Okay चलो चलो, तो एक चैप्टर नंबर इलेवन है हमारा कंस्ट्रक्शंस, राइट? कंस्ट्रक्शंस। अब कंस्ट्रक्शन का मतलब आप वैसे समझते हो, आप क्लास नाइन्थ में हो तो सिक्स सेवन्थ एट से आप कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ कंस्ट्रक्शंस करते आए हो। देखो कंस्ट्रक्शन का सिंपल सा मीनिंग पता है क्या है? To draw anything with the help of compass. नहीं, स्केल से तो अपन वैसे भी करते हैं, लेकिन उसको कंस्ट्रक्ट नहीं बोलते, उसको ड्रॉ बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ड्रॉ। जैसे मैंने कहा ड्रॉ ए ट्राइंगल और मैंने कहा कंस्ट्रक्ट ए ट्राइंगल, तो जैसे सपोज करो मैं कहूँ draw an angle of sixty degree और मैं कहूँ construct an angle of sixty degree, दोनों का फर्क है। Draw an angle of sixty degree में आप प्रोटेक्टर की मदद ले लो, जिसको आप डी बोलते हो, और construct an angle of sixty degree में आपको कॉम्पास की मदद से वो साठ डिग्री बनाना पड़ेगा। तो कंस्ट्रक्शन जहां भी वर्ड दिखाई दे आप समझ लेना कंपास का प्रयोग करना है। आप समझ लेना क्या करना है आपको, कंपास का प्रयोग करना है। अब इस साल कंस्ट्रक्शन में हमको क्या क्या सीखना है वो डिस्कस करते हैं। दो एक्सरसाइजेज है हमारे, ten point one and ten point two. तो ten point one is all about construction of different different angles. हाँ sorry, not ten point one, eleven point, sorry eleven point one is all about what? Constructions, construction of angles, यानी कि आपको एंगल्स बनाने with the help of compass. ठीक है, यही है, यही है क्या? अच्छा, और exercise number eleven point two में क्या है? ट्राइंगल है। इसमें एंगल है तो उसमें क्या है? ट्राइंगल है।
Exercise eleven point two is construction of triangles, ठीक है ना। अब देखो ट्राइंगल सीख जाएंगे तो फिर वहीं से क्वाड्रिलेटरल चलेंगे, क्या समझे? क्वाड्रिलेटरल। देखो मुझे एक चीज बताओ, एंगल क्या होता है? एंगल ऐसा ही होता है, एक लाइन और जोड़ दें ट्राइंगल, एक लाइन और जोड़ दें क्वाड्रिलेटरल, मतलब इस तरीके से, ठीक है। मतलब ये क्वाड्रिलेटरल नहीं है क्या? क्वाड्रिलेटरल बन सकता है ना, मतलब एडअप करते जाएं तो पहले स्टार्टिंग एंगल से, एंगल से ट्राइंगल से, ट्राइंगल से क्वाड्रिलेटरल। तो कंस्ट्रक्शन का तरीका, अप्रोच वही चलती है, पहले एंगल बनाना सीखेंगे, फिर ट्राइंगल बनाना सीखेंगे, और क्वाड्रिलेटरल थोड़ा बहुत है आपका रोल इसमें, बाकी ज्यादातर ट्राइंगल पे एंड अप हो जाएगा आपका क्लास नाइन्थ तो, है ना। फिर क्लास टेंथ में फिर जहां पे अभी छोड़ेंगे वहां से वापस पकड़ेंगे। आपका एक्चुअली क्लास जो टेंथ है उसमें सर्कल्स कंस्ट्रक्शन भी है, मतलब टेंजेंट कंस्ट्रक्शन, वो इस साल आपके नहीं है, है ना, ठीक है। तो this is all about this year construction, ठीक है ना। अब एक्सरसाइज नंबर इलेवन पॉइंट तो पकड़नी है, इलेवन पॉइंट वन तो हमको पकड़नी है, लेकिन ये एंगल कंस्ट्रक्शन या ट्रायंगल कंस्ट्रक्शन या किसी भी टाइप के कंस्ट्रक्शन को स्टार्ट करने से पहले कुछ टर्म्स हैं जिनको मैं आपको समझाना चाहूंगा, है ना, और आप नोट डाउन भी कर लें उन टर्म्स। अब जब मैं जैसे जैसे सपोज करो मैंने कहा बाइसेक्टी, मैंने क्या कहा बाइसेक्टी, अब आपको बाइसेक्टी का मतलब ही नहीं पता, तो पहले मैं वो टर्म समझा देता हूँ आज इंट्रोडक्टरी क्लास में, फिर पूरे सेशन मतलब पूरी इस चैप्टर के दौरान मैं जब भी कहूँ बाइसेक्टी तो आपको सुनते ही पता लग जाना चाहिए सर किस चीज की बात कर रहे हैं। ओके, समझ आया? ठीक है, तो पहले उन टर्म्स को समझ लेते हैं और फिर एक आध कंस्ट्रक्शन टाइम बचता है तो वो भी करेंगे। तो हेडिंग डालने के बाद आप कुछ टर्म्स लिखें, ऊपर हेडिंग डाल लीजिए चाहे से इंपॉर्टेंट टर्म्स, इंपॉर्टेंट टर्म्स। तो एक वर्ड लिखा हुआ है यहाँ पे बाइसेक्टर, हालांकि कई बार हमने डिस्कस किया है, किया है ना, but I am very very sure कि फिर भी आपको नहीं पता होगा। पता है? बोलो क्या होता है बाइसेक्टर? जो डिवाइड करे, वेरी गुड। एक ऐसी चीज जो सामने वाली चीज को बराबर के दो बराबर पार्ट्स में डिवाइड कर दे, उसको क्या कहते हैं हम? बाइसेक्टर। तो जो डिवाइड करता है वो होता है बाइसेक्टर, याद रहे। देखो इसके आगे क्या लिखा हुआ है, अर, बाइसेक्टर, तो ओ आर आ रहा है इसके आगे। अब आप कोई से भी वर्ड्स उठाओ, जब भी जब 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 लास्ट में ओ आर या ई आर आता है, जब जब लास्ट में जनरली ओ आर या ई आर आता है तो वो एक्शन करने वाला होता है। जैसे टीचर टीच करने वाला, डांसर डांस करने वाला, सिंगर, ठीक है, समझ आया? तो ई आर या ओ आर आता है तो वो एक्शन करने वाला, यानी सब्जेक्ट होता है, एक्शन करने वाला होता है। तो इसके आगे भी ओ आर आ रहा है तो ये एक्शन कर, डिवीजर, हमने डिविडेंड एंड डिवीजर भी सीखा है, तो डिवीजर, डिवीजर का मतलब क्या होता है? डिवाइड करने वाला। डिविडेंड का मतलब होता है डिवाइड होने वाला, और डिवीजर का मतलब होता है डिवाइड करने वाला। तो बाइसेक्टर मतलब डिवाइड, बाइसेक्ट करने वाला। अब बाइसेक्ट का मतलब क्या है, चेक करो। Bisect means the process of division of a line or an angle into two equal parts. लिखो और फिर समझते हैं।
देखो अभी मैं एंगल्स स्टार्ट करूंगा ना, उससे पहले ये बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर कर लेना, क्योंकि एंगल्स तभी समझ में आएंगे। और अगर ये क्रिस्टल क्लियर नहीं किया तो फिर पता है आप क्या करोगे, फिर आप रटोगे कि सिक्सटी डिग्री के लिए ये कर लो, थर्टी डिग्री के लिए ये कर लो, लेकिन सिक्सटी और थर्टी तो कर लिए, कल को पंद्रह डिग्री आ गया ना तो फिर भूल जाओगे, फिर फिर पंद्रह डिग्री नहीं बना पाओगे, फिर आप कहोगे सर ने कराया ही नहीं। ठीक है, जबकि हम ऐसी टेक्निक डेवलप करेंगे, हम ऐसी टेक्निक डेवलप करेंगे जिससे आप, मैं तो दस तरह के एंगल्स बनाना सिखा रहा हूं, आप पचास तरह के एंगल्स और बना सकते हो। उनके लिए ये टर्म समझने और याद करने जरूरी है। ठीक है, ओके। बाइसेक्ट का मतलब क्या है, देखो एक ऐसा प्रोसेस जिससे अपन डिवाइड करते हैं किसको, लाइन को। अब लाइन का मतलब यहाँ पे लाइन सेगमेंट है ना, या फिर एंगल को। कितने पार्ट्स में? और दो बराबर पार्ट्स में। दो पार्ट्स में तो है, लेकिन वो दो पार्ट्स भी कैसे हैं, बराबर। अब बात करते हैं कि सर लाइन को और एंगल को दो बराबर के पार्ट्स में कैसे डिवाइड कर सकते हैं अपन, तो बात पहले उसी की करेंगे। Let us से मैंने एक लाइन ले ली, लाइन का मतलब मैंने क्या कह रहा हूँ, लाइन सेगमेंट ले ली। Let से कि मैंने ए बी एक लाइन ले ली, क्या ले ली, ये ए बी एक लाइन सेगमेंट ले ली, ले ली। अब इसको दो बराबर के हिस्सों में तोड़ना है, तो कौन होगा जो उसको बराबर के हिस्सों में तोड़ेगा? मैं कौन होगा मतलब कोई इंसान का नाम नहीं, हाँ इंसान का नाम नहीं कि पूछ रहा हूं मैं कि रुद्र तोड़ेगा या इशिका तोड़ेगी, हाँ क्या एंगल इसको तोड़ेगा? एंगल चाहिए आपको, एक लाइन सेगमेंट चाहिए, अच्छा, और सेंटर पे से चाहिए वो तो एक अलग चीज है। चाहिए क्या, टूल क्या है, लाइन सेगमेंट। मैं तो कहता हूं एक पॉइंट ही काफी है, ये लो टूट गया। तो a point can also bisect a line segment, a point can also bisect a line segment. और जो आपने कहा वो भी सही है कि एक लाइन भी बाइसेक्ट कर सकती है, जैसे एक लाइन गुजरे तो वो भी तो बाइसेक्ट कर रही है, लेकिन गौर फरमाओ लाइन भी तो एक पॉइंट पे ही बाइसेक्ट कर रही है, लाइन भी तो एक पॉइंट ही निकाल के आ रही है। उस उस इस पूरी लाइन से ये लाइन कहाँ टकरा रही है, एक ही पॉइंट पे तो टकरा रही है। तो कोई भी कहे कि एक लाइन सेगमेंट को बाइसेक्ट करने के लिए किन हथियारों की जरूरत है, तो आप कहोगे या तो एक पॉइंट या फिर एक लाइन, या तो एक पॉइंट या फिर एक लाइन। समझ गए? अब बात करते हैं एंगल की, अब बात करते हैं एंगल की। तो let's say ये एंगल है, angle A B C, A B C, और let's say कि ये कितने भी डिग्री का एंगल है। एंगल समझते ही हो सब, है ना, एंगल बताने की जरूरत थोड़ी ना, ठीक है। तो इस एंगल को बांटना है दो बराबर के हिस्सों में। Let's say कि ये साठ डिग्री का है तो तीस तीस डिग्री के दो एंगल बनाने हैं, या मान लो ये सौ डिग्री का है तो पचास पचास डिग्री के, या पचास डिग्री का है तो पच्चीस पच्चीस, इस तरीके से बांटना है। तो क्या चाहिए उसको बांटना? एक लाइन चाहिए। अब पॉइंट से काम नहीं चलेगा, अब आपको एक लाइन चाहिए होगी जो इसके बीचों बीच जाए। अब देखो ये बट गया ना, आधा इधर रह गया और आधा इधर रह गया। तो एंगल को बाइसेक्ट करने के लिए हर हाल में लाइन चाहिए। लाइन को बाइसेक्ट करने के लिए पॉइंट भी चलेगा और लाइन भी चलेगी। यहां तक सारी बातें क्लियर है? अच्छा जी, अब कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं। अब कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं तो वापस लाइन पे आ रहा हूं मैं, और लाइन को बाइसेक्ट करना आप जानते हैं, ए बी जानते हैं। कंस्ट्रक्शन का कोई काम अभी तक वैसे हमने किया नहीं है। देखो, अगर हमको एक लाइन सेगमेंट गिवन है ए बी और आपको इसको बाइसेक्ट करना है, तो आप इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाएंगे। क्या बनाएंगे आप इसका? क्योंकि परपेंडिकुलर बाइसेक्टर एक ऐसी लाइन होती है, लाइन होती है, और हमको पता है इसको बाइसेक्ट करने के लिए लाइन काफी है, मतलब लाइन कर सकती है इसको बाइसेक्ट, है ना। तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर एक ऐसी लाइन होती है जो इसको इसके बीचों बीच निकलती है और परपेंडिकुलर भी बनाती हुई निकलती है, ठीक है ना, नाइंटी डिग्री बनाती हुई नहीं। हालांकि नाइंटी डिग्री से मुझे मतलब नहीं है, मुझे तो बस मिड पॉइंट चाहिए था, लेकिन वो मिल गया ना मुझे। अब एक्स्ट्रा में जो भी मिला ठीक है। भाई आपको सौ रुपए चाहिए थे, आपको डेढ़ सौ मिल गए, तो आपका तो काम हो गया ना, एक्स्ट्रा ही मिला ना। आपको तो मिड पॉइंट चाहिए था, साथ में सीधी लाइन भी मिल गई नाइंटी डिग्री वाली, तो आपको तो बोनस ही मिला ना, कम तो नहीं मिला, जितना चाहिए था ज्यादा ही मिला। तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाना पड़ेगा टू बाइसेक्टर लाइन। जब जब कंस्ट्रक्शन करो, आज नहीं टेंथ क्लास में भी जब जब आपको कंस्ट्रक्शन कर रहे हो और जब जब आपको मिड पॉइंट चाहिए, जैसे टेंजेंट कंस्ट्रक्शन में भी मिड पॉइंट चाहिए होगा आपको, तो जब जब मिड पॉइंट चाहिए फिट कर लो। जब भी, भी लाइन का मिड पॉइंट चाहिए आपको क्या चाहिए, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर चाहिए उस लाइन का। अगला क्वेश्चन, बनाते कैसे हैं परपेंडिकुलर बाइसेक्टर? बताओ रुद्र, इस लाइन का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाना हो कैसे बनाएंगे? चाहिए क्या वो तो पता चल गया, बनाए कैसे? How to draw the perpendicular bisector of this line, tell me. हाँ ठीक है, कंपास ले लिया, स्केल ले लिया, अब क्या करूं मैं? Tell me the algorithm, step by step process बताओ। वो तो कंस्ट्रक्शन तो सारा कंपास से ही करना है। विधि, आर्क कहाँ रखूं कहाँ काटूं बोलो। देखो पहली बात सुनो, जब भी अपन कंपास यूज करेंगे, सुनो एक, एक मिनट, कंपास यूज करने के लिए आपको दो चीजों की जरूरत पड़ती है। एक तो कंपास को रखना कहाँ है और एक कंपास कितना खोलना है, बस ये दो चीजें चाहिए होती हैं। एक तो कंपास को रखूं कहाँ सर, खोलूं कितना, तो जो खोलते हैं उसको कहते हैं रेडियस, जो रखते हैं उसको कहते हैं सेंटर। समझ गया? तो मैं अगर कहूंगा ए को सेंटर लो तो आप समझ जाओ भाई ए पे कंपास रखो। मैं कहूंगा ए बी को radius low, that means A B बराबर जितना उसको खोलो। समझ गए? ठीक है। अब इस लैंग्वेज में बात करके बताओ कि किसको सेंटर लूं और कितना खोलूं, to draw the perpendicular bisector. Vineet, hmm बेटा रेडियस तो लंबाई है, पॉइंट कैसे रेडियस होगा? रेडियस मतलब, सुन मेरी बात, सेंटर मतलब कॉम्पास को कहां रखना है। तो तूने कहा ए को सेंटर लो, that means आप ऐसा कहना चाह रहे हो कि कॉम्पास को ए पे रखो, आपकी वो बात मान ली। रेडियस मतलब उसको कितना खोलना है, तो आप कह रहे हो बी को रेडियस लो, तो बी बराबर खोलूं उसको, तो कोई बात ही समझ में नहीं है कि बी के जैसे कितने खोलूंगा मैं, कैसे खोलूंगा मैं। बी तो इतना सा है, देख बी तो इतना सा है, इतना सा ही खोलूंगा। रेडियस मतलब उसको कितना खोलना है। ए बी, हाँ ये जरूर तू कह सकता है कि सर ए बी के बराबर खोलो, क्योंकि ए बी एक लाइन है तो उतना मैं खोलूं, बट ए बी जितने खोलने की जरूरत नहीं है। हालांकि आप ए बी जितना खोल लोगे तो गलत नहीं होगा, बट मिनिमम बताओ कम से कम कितना खोलना चाहिए। ए बी के आधे से ज्यादा, ए बी के आधे से ज्यादा खोलना है, ए को सेंटर लेना है और इस लाइन सेगमेंट की दोनों साइड्स पर आर्क काटनी है। अब दोनों साइड्स कौन कौन सी, तो देखो जब ये लाइन नहीं थी, सोचना जरा ध्यान से, जब ये लाइन नहीं थी तो ये टू डी प्लेन खाली था। जैसे ये लाइन बनी तो ये टू डी प्लेन दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया, एक ऊपर और एक नीचे। तो जब मैं कहूँ ना दोनों साइड्स, तो इस लाइन की एक साइड और एक लाइन की दूसरी साइड की बात हो रही है। तो आप क्या करोगे, ए को तो सेंटर लोगे, इसकी मोर देन हाफ खोलोगे, मोर देन हाफ खोल के एक आर्क ऊपर और उसी सेम रेडियस को यूज करते हुए एक आर्क नीचे। Is this clear? अब अभी भी आपको रेडियस चेंज नहीं करना, अब बी पे रखना है और बी के भी इस ए बी के दोनों साइड वापस से आर्क काटनी है, बी को सेंटर लेते हुए, तो यानी बी पे कॉम्पास रखो, एक आर्क इस कटी हुई आर्क पे, एक आर्क इस कटी हुई आर्क पे, और इन दोनों पॉइंट्स को जब आप मिलाएंगे तो ये ना केवल इसके मिड पॉइंट से गुजरेगा बल्कि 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 परपेंडिकुलर भी होगा। हालांकि परपेंडिकुलर होना तो मुझे चाहिए नहीं था, बट कुल मिला के ये बाइसेक्ट हो चुका है। Let us से सी पॉइंट है, मैं कह दूंगा कि ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ने इस ए बी लाइन सेगमेंट को सी पॉइंट पे बाइसेक्ट कर दिया। Is this clear to all? अगली एक्सरसाइज में आपको एक ही क्वेश्चन में परपेंडिकुलर बाइसेक्टर और एंगल बाइसेक्टर दोनों बनाने पड़ेंगे अगली एक्सरसाइज में, ठीक है ना। तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाना सीख गए सब लोग? सब लोग एक बार जाते जाते लास्ट टाइम फिर से, ए बी की मोर देन हाफ लेंथ लेनी है, ए को सेंटर लेते हुए एक आर्क ऊपर, मतलब लाइन के दोनों साइड ऊपर और नीचे, then again same radius, यानी कि चारों आर्क सेम रेडियस की है। कौन कौन सी? वन टू थ्री फोर, चारों आर्क सेम रेडियस की। एक बार खोल लो बस आधे से ज्यादा जितना आपको सेट करना है। एक बार सेट हो गया अब हिलाना नहीं है, अब हिलाना नहीं है ना। अच्छा एक और चीज, आर्क को जितना हल्के हाथ से काटेंगे, कोई कई बच्चे ऐसे काटते हैं, देखो आर्क को ऐसे फाड़ ही देते हैं कागज, ऐसे नहीं करना है, ऐसे बिल्कुल ऐसे, बस खत्म, ठीक है ना। जितना हल्के से आप उसको रख सको। उसके उसके दो फायदे हैं। एक फायदा ये कि गलत कट जाएगी तो उसको इरेज करेंगे तो दिखेगी नहीं, और दूसरा फायदा ये है कि जितनी पतली आर्क होती है ना उतना एग्जैक्ट कैलकुलेशन होता है। अब जैसे सपोज करो आपने इतनी मोटी आर्क काट दी, सोचना जरा ध्यान से, आपने इतनी मोटी आर्क काट दी, अब इस आर्क के अंदर तो पता नहीं कितने पॉइंट हैं, ढूंढने जाऊं तो। अब आपको सपोज करो ये लो, ये मैंने आर्क काट दिया, तो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन इतना मोटा आ रहा है, देखो ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। अब इसमें यहां लूं, यहां लूं, यहां लूं, इस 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 पॉइंट के अंदर ही बहुत सारे पॉइंट आ गए, कहां ज्वाइन करूं? तो आपका इतना पतला होना चाहिए ताकि ये पॉइंट साफ साफ दिखे और यहां से आप लाइंस को ज्वाइन कर सकते। समझ गए? ठीक है, अब चले एंगल बाइसेक्टर पे। होता क्या है वो तो समझ गए, एक लाइन होती है एंगल बाइसेक्टर जो कि एक एंगल को बाइसेक्ट करती हुई जाती है। अब बात करते हैं कैसे बनाते हैं। तो पता है किसी को कैसे बनाते हैं? पहला क्वेश्चन आपसे, बोलो, does anyone of you know how to draw a perpendicular, oh sorry, angle bisector of an angle? Angle bisector angle का बनेगा, ऑब्वियस बात। Let's say कि एक बना बनाया एंगल है, ये एक बना बनाया एंगल है। अब आपको क्या चाहिए, इसका एंगल बाइसेक्टर चाहिए। सुन, इस एंगल का नाम रख देते हैं A B C, A B C, ठीक है। सुनना, एंगल तो बी पे बन रहा है, तो ए और सी का वैसे कोई रोल ही नहीं है एंगल बाइसेक्टर में, याद रखना, जब एंगल ही बी पे बन रहा है ना, ठीक है। तो बी को वर्टेक्स लेते हुए, वर्टेक्स लेते हुए यानी कोई सेंटर लेते हुए, बी को सेंटर लेते हुए रेडियस जितनी चाहे ले लो, जितनी चाहे, मतलब उसको कॉम्पास को जितना चाहे खोलो। अब जितना चाहे बोला है तो इतना बड़ा मत खोल देना भाई, यहां तक इतनी बड़ी आर्क काट दी है सर, सर आपने कहा था कितना भी खोल लो, इतनी आर्क काट दी, लेटेस्ट सेवन काट दी। अब वो आर्क ऐसे काटना कि इस एंगल की दोनों भुजाओं, इन इसको कहते हैं भुजाएं, इस एंगल की ये दो भुजाएं हैं, इंग्लिश में कहते हैं आर्म्स। क्या कहते हैं? आर्म्स। इसकी एक आर्म है ए बी, एक आर्म है बी सी, दोनों आर्म्स को इंटरसेक्ट कर दे अलग अलग पॉइंट पे, इतना खोल लेना बस। और इतना पतला भी मत खोलना कि इतना सा ऐसे ऐसे करके ऐसे इतना सा हो गया, बच्चे की तरह नहीं, इतना भी नहीं है ना, थोड़ा सा मीडियम रेंज का होना चाहिए ना, एक्सेल साइज का होना चाहिए, ना डबल एक्सेल ना एम या एल, ओके ठीक है। तो let's say कि ये इंटरसेक्टिंग पॉइंट्स मिल गए आपको, मिल गए। अब let's say कि इंटरसेक्टिंग पॉइंट का नाम रख दिया हमने पी एंड। अब आपको पी और क्यू को सेंटर लेना है। क्या कहा मैंने? अब आपको पी और क्यू को सेंटर लेना है। सर रेडियस कितनी लूं? जितनी भी जितनी भी चाहे ले लो, जितनी भी चाहे ले लो, बट पी क्यू आर की मोर देन हाफ लेना। पी क्यू आर देख रहे हो, ये पी क्यू आर की लंबाई है। अब नापने मत बैठ जाना क्योंकि आर को आप स्केल से नाप नहीं सकते, स्केल से घूम थोड़ा ना सकता है। नापने मत बैठ जाना, अंदाजे से पी क्यू आर की मोर देन हाफ ले लो, ठीक है ना, और पी से और क्यू से बराबर। एक बार मोर देन हाफ ले ली ना, अब चेंज मत करना। अच्छा, कई बच्चे ये भी पूछते हैं मुझसे, मैं पहले क्लियर कर देता हूँ कि सर जो बी से रेडियस ली थी वो की वही रेडियस ले सकते हैं क्या? तो मैं कहूंगा ले सकते हैं, बट कंपलसरी नहीं है, मतलब उसको लेना कंपलसरी नहीं है, बट आप ले सकते हो, मना भी नहीं है, क्योंकि वो ऑटोमेटिकली मोर देन हाफ होगी उसकी, वो ऑटो पी को सेंटर ले लिया और इसकी इस पी क्यू आर्क की लंबाई की आधे से ज्यादा लेनी है और कितनी भी ले सकते हो, कोई मनाही नहीं है। समझ गए? इवन आपने जो बी से रेडियस ली है ना, उतनी की उतनी भी ले सकते हो, क्योंकि वो जो बी से आपने रेडियस ली है वो जनरल केसेस में वो पी क्यू की मोर देन हाफ से ज्यादा ही होती है। बट पता है क्या होता है? होता यह है कि देखो हमको बहुत सारा कंस्ट्रक्ट केवल एंगल बाइसेक्टर बनाने के लिए थोड़ा आएगा, हमको तो बड़ा सारा कंस्ट्रक्शन देगा, उसमें एक पार्ट होगा एंगल बाइसेक्टर बनाना। तो हम क्या करते हैं, जैसे मान लो ये बड़ा सारा ट्राइंगल है लेटेस्ट है ना, और मेरे को ऐसे कुछ कंस्ट्रक्ट करना है। अब सपोज करो कि मैंने ये आर्क खींच दी, खींच दी, तो अब मैं क्या करूंगा कि ये अगर मैं इतनी की इतनी ले लूंगा तो ये आर्क यहीं कट जाएगी, यहीं कट जाएगी तो थोड़ा कंजस्टेड लगेगा। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि ये आर्क तो भले आप छोटी बना लेना पी क्यू वाली तो, लेकिन अब जब पी और क्यू से जब आप वापस आर्क्स बना रहे हो, दो आर्क्स और बना रहे हो, तो थोड़ा सा उससे ज्यादा खोल लेना, मतलब लगभग यहां तक आ जाए ना, यहां तक आ जाए। तो पी से एक आर्क काटी और सेम रेडियस लेकर क्यू से भी काटी, इसको इस बी से जब मैं मिलाऊंगा और एक लाइन बनाऊंगा तो वो लाइन इसके बिल्कुल इस आर्क के बिल्कुल बीचों बीच निकलेगी और उस लाइन को हम कहेंगे क्या, ये अभी निकली नहीं बट आप जब कॉम्पास से बनाओगे तो निकलेगी, है ना। ये क्या कहलाएगा इसका? Angle bisector. Very easy, बताओ कोई दिक्कत आई? बहुत ही सरल है, बहुत ही सरल है कि नहीं है? अच्छा अब मुझे सच सच बताओ, आप में से नब्बे डिग्री का एंगल बनाना जानता है कोई? कॉम्पास से बनाया होगा आपने? नहीं बनाया होगा ना? नहीं बनाया? बनाए थे। उसमें आप ये एंगल बाइसेक्टर बनाते थे पर आपको किसी ने बताया नहीं कि आप एंगल बाइसेक्टर बना रहे हो, पता है? आपने ऐसे कुछ किया होगा, देखो याद दिलाता हूँ, एक लाइन खींची होगी, फिर आर्क बनाई होगी सिक्सटी डिग्री वन ट्वेंटी डिग्री, फिर मैडम ने बोला होगा या सर ने बोला होगा बेटा इधर से और इधर से, से आर्क खींच दो और ये नब्बे डिग्री है, तो भैया साठ और एक सौ बीस का बीचों बीच नब्बे नहीं होगा क्या? तो आपने एंगल बाइसेक्टर ही तो बनाया, बट आपको पता ही नहीं था कि मैं एंगल बाइसेक्टर बना रहा हूँ, समझ गए? लेकिन अब पता रखना पड़ेगा क्योंकि मैं आपको दूंगा बेटा साढ़े सात डिग्री का एंगल बनाओ। अब आप कहोगे साढ़े सात का कैसे? तो टेक्निक है ना मेरे पास, साठ बना दो, बाइसेक्टर बनाना आता है ना, तीस आ जाएगा, अगेन बाइसेक्टर बनाना आता है ना, पंद्रह आ जाएगा, अगेन बाइसेक्टर बनाना आता है ना, साढ़े सात आ जाएगा। तो बाइसेक्टर टेक्निक एक रिवॉल्यूशनरी टेक्निक है एंगल कंस्ट्रक्शन में। अगर आपको बाइसेक्टर टेक्निक समझ में आ गई तो बहुत सारे एंगल बना सकते हो, बहुत सारे, जो आपके बुक में भी सिक्स क्या नहीं थ्री सिक्सटी के डिग्री के बीच में आप बहुत सारे एंगल बना सकते हो जो आपकी बुक में गिवन भी नहीं है। जैसे साढ़े सात डिग्री आपके बुक में गिवन नहीं होगा, वो तो स्टैंडर्ड एंगल्स बनवाएगा आपसे, लेकिन आप और भी बना सकते हो। किस टेक्निक से? बाइसेक्टर टेक्निक से, एंगल बाइसेक्टर टेक्निक से। समझ गए क्या सब लोग? समझ गए? ओके। तो आपने क्या क्या लिख दिया?
बाइसेक्ट की डेफिनेशन लिख ली कि एक लाइन को भी हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, कैसे करेंगे? परपेंडिकुलर बाइसेक्टर की मदद से, और एंगल को भी कर सकते हैं, कैसे? एंगल बाइसेक्टर की मदद से। अब बाइसेक्टर तो वो होगा जो डिवाइड करेगा, तो लाइन को बाइसेक्ट करने के लिए एक पॉइंट की और एक लाइन की जरूरत, या तो पॉइंट की या फिर लाइन की। तो लिखो ए पॉइंट और line which bisects an another line और angle is called the bisector. ठीक है ना, is called the bisector. भाई दूसरी लाइन को या एंगल को बाइसेक्ट करने के लिए या तो एक पॉइंट चाहिए या लाइन चाहिए, है ना। ठीक है, समझ गए। और बाइसेक्टी कौन होगा? जो बेचारा बाइसेक्ट हो गया, ठीक है ना। ये बेचारा विक्टिम है, ये तो मर्डरर है, ये विक्टिम है, इसने कत्ल किया, इसका कत्ल हुआ, ठीक है ना। ये शिकार है, नहीं ये तो शिकारी है और ये शिकार है, ठीक है ना, क्लियर है। बाइसेक्टी, ये बेचारी वो लाइन गरीब लाइन है जो बेचारी दो पार्ट्स में टूट गई है, ये बेचारा वो गरीब एंगल है जो बेचारा आधा हो गया, ठीक है, इसको बीच में से काट के साठ के दो हिस्से बंटवारा कर दिया दो भाइयों में। ओके चलो, a line or an angle which is being bisected by some point or line, जिसको बाइसेक्ट बेचारे को किया जा रहा है, किससे किया जा रहा है? या तो किसी दूसरे पॉइंट से किया जा रहा है या लाइन से किया जा रहा है। Some some S O M E some, by some point or line, by some another point or line, ठीक है, which is being bisected, ठीक है ना। एक्टिव पैसिव सीखते हो ना आप, बीइंग बाइसेक्टेड एक पैसिव वॉइस की वर्ब है, मतलब ये लाइन बाइसेक्ट हो रही है एक्चुअली, है ना, ठीक है। चलें आगे, बोलो चलें, ओके ठीक है, ठीक है। लिखो नेक्स्ट हेडिंग एंगल बाइसेक्टर, क्योंकि अगली एक्सरसाइज जो है, अब एक्चुअली यहाँ पे exercise number eleven point one का इंट्रोडक्शन शुरू हो गया ना, chapter introduction cover, exercise eleven point one का इंट्रोडक्शन शुरू हो गया, क्योंकि एक्सरसाइज इलेवन पॉइंट वन को एंगल ही एंगल, एंगल ही एंगल बनाना है नाना प्रकार के, राइट।
The angle bisector is a line, वैसे तो हमने शॉर्ट में लिख दिया, अब एंगल बाइसेक्टर डिटेल में लिख दिया। एंगल बाइसेक्टर एक लाइन होगी जिसको बनाया जाएगा एक पर्पस के तहत, और वो पर्पस होगा दिए हुए एंगल को बाइसेक्ट करना। फॉर एग्जाम्पल ये A B C is a line, oh sorry A B C is a is an angle, here A B C is an angle, और ये बी डी जो है ये है वो कातिल, ये बी डी है हमारा बाइसेक्टर, राइट। बना लिया एंगल और उसका बाइसेक्टर। अभी कॉम्पास से नहीं बनाना, अभी तो स्केल से बनाना, रफ चल रहा है तो नोट्स बन रहे हैं। नेक्स्ट क्लास से जब तक ये कंस्ट्रक्शन चैप्टर चलेगा, अगर कोई स्टूडेंट कुछ भी चीज भूल के आता है तो कृपया करके क्लास में अपने आप ही ना बैठे, क्योंकि मैं निकालूंगा तो फिर बेइज्जती होकर बाहर जाएगी, इससे अच्छा पहले ही चले जाए ना, ठीक है। कंस्ट्रक्शन मटेरियल इंक्लूड्स what, अच्छा ये तो डिस्कस ही नहीं किया। देखो कंस्ट्रक्शन मटेरियल में क्या क्या लाना है आपको, ठीक है। जनरल जो आइटम्स है वो तो लाने ही है, जैसे कि पेन, ठीक है ना। उसके बाद आ जाओ रूलर, जिसको आपको कई बच्चे या अक्सर हम स्केल बोलते हैं ना। प्रोट्रैक्टर, प्रोट्रैक्टर यही बोलते हैं, स्पेलिंग ये होती है क्या, जिसको अपन डी भी बोलते हैं कहीं। प्रोटेक्टर होता है या ट्रैक्टर होता है, I don't know, ठीक है, जो भी होता है, not part and parcel of maths की होता क्या है, मतलब ग्रामर नहीं पढ़नी है ना, इंग्लिश नहीं पढ़नी। पेन, रूलर, प्रोटेक्टर, हाँ। Another thing another thing is compass, जिसको अपन हिंदी में बोलते हैं प्रकार, ठीक है, ओके। अब पेंसिल कौन कौन सी लानी है, तो एक पेंसिल लानी है मार्किंग करने के लिए, जैसे अपन ए मार्क करते हैं, बी मार्क करते हैं, लाइन खींचते हैं, स्केल से लाइन खींचते हैं, तो ये पेंसिल होनी चाहिए थोड़ी सी अ बिट लॉन्ग, थोड़ी सी लॉन्ग होनी चाहिए ना, इतनी सी नहीं होनी चाहिए, हाथ में नहीं आ रही है, ठीक है। और एक शॉर्ट पेंसिल और चाहिए, एक शॉर्ट पेंसिल और चाहिए जो हमेशा कॉम्पास में फिट रहेगी। कॉम्पास वाली पेंसिल से अगर मैंने किसी को लाइन बनाते या ए बी सी मार्क करते देख लिया तो खैर नहीं है, समझ गए उसका कारण। कॉम्पास की पेंसिल हमेशा शार्प होनी चाहिए और हमेशा उससे अलाइन में होनी चाहिए, अलाइनमेंट में होनी चाहिए, उसके जो उसकी निडल होती है। अब क्या होता है, हम अलाइनमेंट में एक बार तो कर लेते हैं, लेकिन फिर हम उसी से लिखना भी शुरू कर देते हैं, तो वो घस जाती है, तो वो अलाइनमेंट से आउट हो जाती है, और हम इस चीज पे गौर नहीं करते, हम उसी से बनाते जाते हैं और हमारे कंस्ट्रक्शन एक्यूरेट बनते नहीं, और सोचते रहते हैं हमारा क्यों नहीं बनता, हमारा क्यों नहीं बनता।
ठीक है, इसीलिए वो कॉम्पस वाली पेंसिल केवल आर्क काटने में काम आएगी, that's it, और कहीं भी काम नहीं आएगी। बाकी मार्किंग करने के लिए दूसरी पेंसिल मैंने कही है आपको, ठीक है। And obviously eraser and sharpener भी अपना अपना ही होना चाहिए। मैं कल से या आने वाली क्लास से मैं सबको ऐसे बिठाऊंगा, एक यहाँ पे तो एक यहाँ पे तो एक यहाँ पे तो एक, no lending and borrowing, eraser तक आपको नहीं लेना एक दूसरे को, ठीक है। इनमें से कोई भी अगर आइटम आप भूल गए तो आप क्लास में ना बैठें, पहले अरेंज करें फिर बैठे। ओके डन, चलते हैं सब्जेक्ट मैटर पे, ठीक है। ये लिख लिया ना, ठीक है। तो इसके बारे में डिस्क्रिप्शन देख लेते हैं। Here angle A B C let us say is an angle of sixty degree, for example के तौर पे कि एंगल एबीसी मान लो सिक्सटी डिग्री का एक एंगल है, और अगर बीडी उसका एंगल बाइसेक्टर है, अगर अगर बीडी उसका एंगल बाइसेक्टर है तो दो एंगल कौन से बनाए इस बीडी ने, ए बी डी, हाँ कैसे भी लिख सकते हैं, डी बी सी भी लिख सकते हैं और डी बी सी, ये दोनों बराबर बने एंगल ए बी डी और एंगल डी बी सी, और कितने कितने डिग्री के बने, जो टोटल एंगल था उसका जस्ट हाफ, यानी सिक्सटी बाय टू यानी thirty degree each, thirty degree each each, ठीक है। यहाँ तक डन हो गया, यहाँ तक सभी को ओके। चलो, विथआउट क्यों लिखा है मैंने, अच्छा विथआउट प्रोटेक्टर लिखा है, ठीक है। तो next heading is what, construction of angles without protractor. डालो अब फ्रेश पेज से डालो। ये exercise number eleven point one शुरू हो रही है, सुनना। मैं आपसे कुछ एक एंगल्स आपके नोट्स में बनवा रहा हूं, इनमें से जो एंगल वहां मैच होगा एक्सरसाइज में वो क्वेश्चन तो हो गया, और बचे हुए हैं क्वेश्चन फिर अपन एक्सरसाइज में करेंगे। तो पूरी एक्सरसाइज मान लो, ये मान के चलो एक्सरसाइज इलेवन पॉइंट वन ही शुरू हो रही है आपकी, है ना, ठीक है। उसका कारण सुनो, देखो इधर मेरी बात सुनो, देखो हो सकता है कि एक्सरसाइज मान लो इलेवन पॉइंट वन है, देखो इधर जो चीज मैं समझाना चाह रहा हूँ, मान लो उसका पहला क्वेश्चन है थर्टी डिग्री बनाना और कोई पांचवा क्वेश्चन है सिक्सटी डिग्री बनाना। अब अगर अपन इलेवन पॉइंट वन कर रहे हैं और पहला क्वेश्चन थर्टी डिग्री पे फोकस कर रहे हैं तो अपन सीख ही नहीं पाएंगे, क्योंकि थर्टी डिग्री तो बनता ही सिक्सटी डिग्री से। अब वो तो एक्सरसाइज है, उसकी मर्जी होगी जैसे देगा, लेकिन हम सीखेंगे तो प्रोसेस से, हम थर्टी से सिक्सटी कैसे सीखेंगे, हम सिक्सटी से थर्टी। तो इसीलिए अभी अपन सीख रहे हैं सिक्सटी और उसके रिलेटेड फिर और एंगल्स बनाना सीख रहे हैं। अब उनमें से जो एक्सरसाइज में मैच हो जाएंगे तो मान लेना कि वो क्वेश्चन हमने कर लिए और बचे हुए अपन कर लिए, समझ गए, ठीक है। सो विथआउट प्रोटेक्टर है, विथआउट प्रोटेक्टर का मतलब विथ कंपास, अंडरस्टूड है। विथआउट प्रोटेक्टर का मतलब विथ यूजिंग कंपास। तो पहला है सिक्सटी डिग्री, पहला क्या है? Sixty degree, okay. अब एक चीज विथआउट प्रूफ सुन लो, I will not tell the proof because ये साइंटिफिकली प्रूफ है। क्या है सुनना ध्यान से, सुन रहे हो क्या? हाँ भाई साहब सुन लो, उधर देख भी लो। सपोज करो हमने एक सर्किल बनाया, बना लिया। अब सेम रेडियस लेकर, सेम रेडियस लेकर सर्किल के ऊपर कोई भी पॉइंट में काट लूं, लेट से ये है ए, है ना, ए को सेंटर लेके और रेडियस जितनी सर्किल की रेडियस है लेकर अगर मैं एक आर्क काट लूं, तो ये जो आर्क की लंबाई होती है ना बेटा, इस सर्किल की लंबाई की हमेशा वन सिक्स्थ पार्ट होती है। ये साइंटिफिकली प्रूव्ड है। कितने पार्ट होती है? वन सिक्स्थ पार्ट होती है। कितने पार्ट होती है? तो आप सोचो इस सेम रेडियस से फिर अनदर आर्क काट लूं, फिर आर्क काटूं, तो कितनी बारी में मैं पूरा आऊंगा यहाँ पे बताओ? छह बारी में पूरा आऊंगा, क्योंकि टोटल थ्री सिक्सटी डिग्री है। तो अगर मैं छह आर्क्स लगातार काटता जाऊं तो मैं वापस ए पे आ जाऊंगा, अगर मैंने सर्किल की रेडियस को यूज किया है तो सेम। समझ गए? ठीक है। तो इस लॉजिक को यूज करते हुए बनाते हैं हम सिक्सटी डिग्री। इस लॉजिक को यूज करते हैं कैसे, ध्यान से सुनना, ध्यान से पहले समझ लो, रफली समझ लो। सपोज करो एंगल की एक आर्म तो मैं स्केल से ही बना दूंगा, अब दूसरी आर्म ही बनानी है बस आपको, दूसरी आर्म बनानी। अब सपोज करो इस बी पर मुझे एंगल बनाना है सिक्सटी डिग्री का, किस पर? बी। तो मैं बी को सेंटर की तरह यूज करूंगा। आपकी मर्जी आए उतना, आपकी मर्जी आए उतना रेडियस खोल लो। खोल लिया, मान लो विनीत ने इतना बड़ा खोला, ठीक है, इतना बड़ा, पूरा सर्किल नहीं बनाना, आर्क बनानी। आर्क समझते हो ना, आर्क क्या होता है? सर्किल का एक पार्ट, सर्किल का एक पार्ट पूरा। अब सपोज करो मैं यहां से लेके पूरा बना दूं तो ये पूरा सर्किल बन जाएगा, लेकिन मुझे पूरा नहीं बनाना, मुझे एक आर्क बनानी है, सर्किल का एक छोटा सा हिस्सा। अब ये वाला पॉइंट बोलो सर्किल के ऊपर लाया करेगा, आप रेडियस नहीं बदल रहे हो और इसी इसी पर काट रहे हो, तो अभी अभी मैंने क्या कहा था, वन सिक्स्थ पार्ट होती है, तो थ्री सिक्सटी डिग्री का one sixth part sixty degree होता है, होता है। तो ये इस पॉइंट से अगर मैं इसको कनेक्ट कर लूं तो this angle will be sixty degree hundred percent. चाहे से आपने कॉम्पास कितना भी खोला हो, चाहे से आपने कॉम्पास कितना भी खोला हो। समझ गया सिक्सटी डिग्री बनाने, इसी का समझे, समझ गए? चलो सब लोग सिक्सटी डिग्री का एंगल बनाओ और आके फिर मुझे मेजर करवाओ, और जो नहीं समझा अभी भी पूछ सकता है। और सबके फिर स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन आप तो सुन रहे थे ना, समझ में नहीं आया तो मैंने कहा था देख भी लो, इधर देखो स्क्रीन पे, First of all angle में दो आर्म्स होती हैं, एक आर्म तो स्केल की मदद से बना लेंगे हम, बीसी बना ली हमने। अब बी पे सेंटर लेके और जो आपकी मर्जी आए उतना उतना रेडियस लेके एक आर्क बना दो, और कितनी लंबी, लगभग इतनी लंबी तो बना लेना, ठीक है, बना दी। अब ये जो पॉइंट है ये सर्किल के, अगर मैं इस सर्किल को कंप्लीट करूं तो सर्किल के ऊपर आएगा ये पॉइंट, तो सेम रेडियस, रेडियस चेंज नहीं करनी है। अगर मैं काट दूं तो ये वन सिक्स होगा इस सर्किल का, तो सर्किल तीन सौ साठ डिग्री का होता है तो उसका वन सिक्स कितना होता है, सिक्सटी डिग्री होता है। तो ये साइंटिफिकली प्रूव है कि वन सिक्सटी बनेगा, तो यानी कि ये एंगल कितना बन जाएगा। इस पॉइंट को बी से जोड़ते हुए आगे जितना जाना, जितना आपको लेके जाना है ले जाओ, ये एंगल हर हाल में सिक्सटी डिग्री बनेगा, चाहे से आपने सर्किल कितने भी रेडियस का बनाया हो, चाहे से आपने सर्किल कितने भी रेडियस का बनाया हो। तो कंस्ट्रक्शन ऑफ एंगल्स की शुरुआत सिक्सटी डिग्री से ही होती है और बाकी सारे एंगल्स सिक्सटी डिग्री की मदद से ही स्टार्ट बनना शुरू होते हैं, ठीक है ना। क्लियर बन गया। प्रोटेक्टर से मेजर करो कितना फ्लक्चुएशन आया, एक डिग्री प्लस एक डिग्री माइनस अलाउड है, उससे ज्यादा कुछ अलाउड नहीं है, या ज्यादा से ज्यादा दो डिग्री, मतलब सिक्सटी डिग्री का आप प्लस टू डिग्री यानी सिक्सटी टू डिग्री और माइनस टू डिग्री यानी कि फिफ्टी एट डिग्री, तो अट्ठावन से अट्ठावन से बासठ के बीच में अगर कुछ आ रहा है तो करेक्ट है, अगर इससे भी ज्यादा फ्लक्चुएशन है तो फिर आपको फिर से बनाना है। ओके, देख फिर बना रही है ना इसी का, उसको मैंने क्या कहा था, सिंगल हाथ से आर्क के ऊपर आर्क नहीं खींचनी है, ओवर राइटिंग नहीं होनी चाहिए। लेट से कि यहाँ पे इंटरसेक्टिंग पॉइंट ई आया, तो बी को ई से ज्वाइन करते हुए आगे और एक्सटेंड कर लो, और आगे कोई भी कहीं पर भी एक पॉइंट मार्क कर लो ए, तो A B C will be equal to sixty. Sixty three तो गलत है, सिक्सटी टू के अंदर अंदर लाने की कोशिश करो। देखो या तो पेंसिल शार्प नहीं है, या कॉम्पास से अलाइंड नहीं है, या आर्क गलत काटी है, दोनों तीनों चीजों में क्या प्रॉब्लम है। अच्छा विधि, आप भी ओवर राइटिंग कर रहे हो? सिंगल हाथ से सिंगल हाथ, मतलब एक ही बार में आर्क खींचनी है, एक ही हाथ मारना है, दो हाथ नहीं मारने उसमें। एक सिक्सटी आ रहा है, वेरी गुड। इसी का कितना आ रहा है? कॉम्पास ही नहीं है, लो। अच्छा दोनों के पास ही नहीं है, वेल डन।
सिक्सटी आ गया? हाँ नहीं आया? सेवेंटी, दस डिग्री ज्यादा क्यों भाई, सत्तर कैसे ले आया बताओ, फिर से बनाओ इसको, अलाइन करो अच्छे से। और कल से ये सारा तामझाम घर से करके आओगे ना, पेंसिल अलाइन होनी चाहिए, यहाँ नहीं आने के बाद छील रहा है कोई, अलाइन कर रहा है कोई, पेंसिल ढूंढ रहा है। दस पांच मिनट जो आपको एक्स्ट्रा मिलते हैं साइंस की क्लास के बाद, उसमें ही सारा काम सेट रखना है। कल से मतलब नेक्स्ट क्लास से कल की क्लास का आपका फिफ्टी फिफ्टी है, याद रखना। वैसे तो आप साइंस की क्लास में आते हो ना, तो पता चल जाएगा, बट जो स्पेसिफिकली मैथ्स की क्लास में आता है वो एक बार ग्रुप में मैसेज जरूर देखे फिर घर से निकले, कल की कल, ओनली फॉर टुमारोज क्लास। उसके बाद फिर कंटिन्यू होंगी हम classes due to some reason. हाँ फिफ्टी फिफ्टी है, क्लास भी हो सकती है छुट्टी भी हो सकती है, तो आप ग्रुप देखकर नहीं, पर आप साइंस की क्लास वाले तो को तो कोई ऑप्शन ही नहीं, आपको साइंस वालों को लिए तो आना है, इधर आके सर बता ही देंगे कि मैथ्स की क्लास है कि नहीं है। जो स्पेसिफिकली मैथ्स के लिए आता है ना उसको थोड़ा ग्रुप में मैसेज देख के आना है। हाँ जी, सिक्सटी डिग्री डन। चलो स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन। अब सारे बच्चों को दिक्कत ये होती है कि कंस्ट्रक्शन सबको आता है, स्टेप्स नहीं बनाए जाते। तो अपन एक ऐसा तरीका सोचेंगे स्टेप्स बनाने का जिससे अपन किसी भी चीज का स्टेप्स खुद ही बना सके, मतलब रटने की जरूरत ना पड़े, हर एक का रटने के रट रट के आते हैं चार स्टेप्स पांच स्टेप्स, वैसा ना हो। तो देखो वो दो तीन टेक्निक मैंने आपको बता दी, आपको कुछ नहीं करना, आपको वही काम करना है जो आपने किया है, वही लिखना है जो आपने किया है, जो आपने किया है वही लिखना है। तो टेल मी कृतिका, अब हो गया क्या चर्चित हो गया? सबसे पहले कृतिका आपने क्या किया इस एंगल को बनाने के लिए? बीसी लाइन सेगमेंट खींची, वेरी गुड। कोई फिक्स लंबाई की खींची क्या? ऐसे ही अं, अंधाधुनी, ठीक है। तो आप क्या लिखोगे? अच्छा कॉम्पस से खींची क्या आपने? कॉम्पस से खींची क्या लाइन? लाइन खींचने के लिए कॉम्पस की जरूरत है क्या? तो जब कॉम्पस की मदद लेंगे तब कंस्ट्रक्ट वर्ड आएगा, नहीं तो ड्रॉ वर्ड आएगा। क्या आएगा? तो draw a line segment B C of any length, क्योंकि इसने कहा भी मैंने किसी भी लेंथ की खींच ली। और अगर पर्टिकुलरली क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कोई लेंथ की खींचनी है तो आप क्या कह दोगे? Draw a line segment B C of rate of length three centimetre, two centimetre, five centimetre. अब यहाँ पे क्या लिख दूंगा मैं? ऑफ एनी लेंथ, या एनी लेंथ वर्ड ना लिख के सिंपली ऐसे भी लिख सकते हैं, draw any line segment B C, ठीक है। Step number one clear, draw a line segment B C, that's it. Step number one. बोलो पहले स्टेप पे कोई डाउट? विनीत मुझे बताओ इस लाइन सेगमेंट को खींचने के बाद अगला काम हमने क्या किया?
हाँ ठीक है, बीसी लिख दिया मतलब मार्क हो गया। तू तो ऐसे भी कहेगा कि मैंने बॉक्स से कॉम्पास निकाला, तो वो थोड़ा लिखेगा स्टेप्स में। हाँ बी बी हमने कॉम्पास का सहारा लिया। इसके बाद अब कॉम्पास का सहारा लेते हैं तो दो बातें, दो बातें, सेंटर किसको लिया, रेडियस किसको लिया, दो बातें कौन सी, सेंटर किसको लिया, रेडियस। सेंटर किसको लिया आपने, बी, और रेडियस कोई सी भी, रेडियस मैंने क्या कहा था कितना भी खोल लो। तो आप क्या लिखोगे सुनना, टेकिंग बी एस सेंटर, क्योंकि आपने सेंटर को क्या लिया है, बी, और रेडियस कोई सी भी ली है, and any radius, and any radius. तो अगला स्टेप लिखेंगे हम टेकिंग बी एस, या यूजिंग भी लिख सकते हो, using B as centre and taking any radius. फिर आप लगाओगे कॉमा, ये करने के बाद आपको एक आर्क काटनी है, cut an arc, cut an arc, ठीक है। Using B as centre and taking any radius comma cut an arc, बिल्कुल इसका देखो, लेकिन इसकी लंबाई हमको पता नहीं है ना कितनी है, फाइव सेंटीमीटर। अब सपोज करो मेरे को, अब ऐसे क्वेश्चन भी आएंगे हमारे सामने जब जब हमको रेडियस फिक्स लेनी पड़ेगी। अभी तो अपन एनी रेडियस ले रहे हैं, लेकिन ऐसे क्वेश्चन भी आएंगे, इस, इस एक्सरसाइज में नहीं आएंगे, अगले एक्सरसाइज में आ सकते हैं। तो हमको वहां पे फिक्स लंबाई लेनी पड़ेगी। तो let us से मेरे को अगर ये आर्क जो है मान लो तीन सेंटीमीटर की काटनी होती तो मैं पता है क्या लिखता, using B as centre and taking rate any radius ना लिख के टेकिंग रेडियस इक्वल टू जितनी भी सेंटीमीटर है थ्री सेंटीमीटर, कॉमा लगा के cut an arc, very easy. तो देखो कुछ भी चीज रटने की जरूरत नहीं है, कोई डाउट हो तो अभी पूछ लो कि सर ऐसा हो तो फिर क्या लिखें, ऐसा हो तो क्या लिखें, जो भी माइंड में आ रहा है आपको, ठीक है। आर्क काट लिया आपने, काट लिया आर्क, ठीक है ठीक है। अब जब आपने आर्क काटी बेटा तो क्या हुआ होगा सोचना जरा। देखो जब आपने आर्क काटी होगी, देखो ये लाइन तो पहले थी नहीं है, ई भी पहले नहीं था लेटेस्ट, है ना। सबसे पहले क्या थी, एक लाइन सेगमेंट थी। चलो इसको मैं क्लीन कर देता हूँ, नहीं तो आपको क्या है जो चीज दिख रही है ना आपको लगेगा शायद ये पहली थी। सबसे पहले एक लाइन सेगमेंट थी बीसी, फिर आपने बी को सेंटर लेके एक आर्क काट दी एनी रेडियस की, यही किया, तो ये पॉइंट तो मिल गया, मिला कि नहीं मिला? वो आर्क काटने से ये पॉइंट तो मिल गया ना, इंटरसेक्टिंग पॉइंट। अब ये इंटरसेक्टिंग पॉइंट किस किस का इंटरसेक्टिंग पॉइंट है, लाइन सेगमेंट बीसी का और आर्क का, और ये आर्क ने बीसी को इंटरसेक्ट किया है डी पर। तो अभी आप उसी स्टेप पर हो, आपने लिखा है ना कट एंड आर्क, उसी के आगे लिख लो ऐसी आर्क काटो जो कि बीसी को डी पर छुए या इंटरसेक्ट करे। तो which intersects B C at the point D, which intersects B C at the point D, उसी स्टेप में हम एड अप कर सकते हैं। तो उसी स्टेप को कंप्लीट करो बच्चों, cut an arc which intersects B C at the point D, खत्म सेकंड पॉइंट। अब अपन किस पड़ाव पे पहुंच गए हैं, हमको डी मिल चुका है। क्या मिल चुका है, डी। अभी दो तीन क्वेश्चन में ऐसे करवा रहा हूं, फिर पता है क्या करवाऊंगा आपसे, कॉम्पास उठा के जैसे आर्क काटी, हैंड टू हैंड उसका स्टेप लिखो, मतलब साथ के साथ जो कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं हैंड टू हैंड स्टेप्स लिखते जा रहे हैं। समझ में आई बात? और यही सही तरीका होता है, यही सही तरीका होता है। हम जो करते हैं गलत है, पहले पूरा कंस्ट्रक्शन कर लेते हैं, उसके बाद फिर रट्टाफिकेशन, रटे हुए घर से स्टेप सोचते हैं और लिखते हैं ना, वो गलत तरीका। ठीक है, सही तरीका यही है कि आपने लाइन खींची ना तो स्पेस देके नीचे स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन साथ के साथ चलनी चाहिए, लाइन खींच दी, लाइन खींचने वाली स्टेप लिख दी अपन। समझ गए? क्लियर है क्या? ओके हाँ जी। अब अपन किस पड़ाव तक आ चुके हैं, टेल मी। नहीं, थर्ड पॉइंट तो है कंस्ट्रक्शन में कौन से पड़ाव पे खड़े हैं, इस पड़ाव पे खड़े हैं कि डी मिल चुका है, डी मिल चुका है हमको। अब इसके बाद क्या किया था बोलना? अब डी को सेंटर लिया था और रेडियस कितनी ली थी पहले वाली, तो सेम रेडियस। क्या लिखूंगा मैं? जस्ट जस्ट पिछली रेडियस हो तो उसको सेम रेडियस लिख सकते हैं, पिछली की पिछली रेडियस हो तो फिर क्लियरली बताना पड़ेगा radius equal to that, radius equal to B C, radius equal to C D या radius equal to seven centimetre. अगर पिछली की पिछली या पिछली की पिछली की पिछली है, लेकिन जस्ट पिछली रेडियस है तो क्या लिख दूंगा? सेम रेडियस, छेड़ो ही मत, सेम टू सेम रेडियस। तो क्या लिखूंगा? Using D S centre and taking the same radius, cut an arc, cut an arc. अब जैसे मैं आर्क काटूंगा तो ये पिछली आर्क को काटेगी, तो cut an arc which intersects the previous arc at the point E। बन गया स्टेप, लिखो, using D S center and taking same radius, comma, cut an arc which intersects the previous arc at the point E। E तक आ गए, done. Which intersects the previous arc at the point E। ये लो साहब, ये इस मोड़ पे खड़े हैं अपन कि हमको ये E मिल चुका है, मिल चुका है E। अब इसके बाद क्या किया था इशिका, E मिलने के बाद बोलो, E मिलने के बाद क्या किया आपने? B से लाइन कहाँ खींची, ऐसे खींच दी या ऐसे खींच दी? कहाँ पे? आर्क पर, आर्क तो ये रही, ऐसे खींच दी। सोचो सोचो क्या किया था आपने। बी से लाइन तो ऐसे भी खींच सकते हैं, ऐसे भी खींच सकते हैं, ऐसे भी खींच सकते हैं, ऐसे बहुत सारी लाइन खींच सकते हैं। कैसे खींची आपने? आप समझाओगे कैसे किसी को? मान लो आप आपकी फ्रेंड क्लास में नहीं आई थी और आप अपनी फ्रेंड को समझा रहे हो कि देख बेटा बी के बाद इसके बाद आपको ऐसे करना है, कैसे समझाओगे उसको बोलो? मान लो ये कृतिका नहीं आई या बहुत सारी फ्रेंड्स नहीं है, देखो अभी उनको आपको ही समझाना है, सबकी ड्यूटी लगाऊंगा मैं, तो बताओ कैसे समझाओगे कि इसके बाद क्या करना है? अहद आप बताओ।
क्या से? सेंटर तो बेटा ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, किसी को भी सेंटर ले सकते हैं। आप स्पेसिफिकली बताओ कौन से वर्टेक्स की बात कर रहे हो। आर, आर तो कहीं है ही नहीं बेटा। ई, हाँ, तो ई के साथ क्या करना है समझा नहीं मैं। बी से ई से गुजरती हुई ए पे जा रही है, यानी कि आप क्या कहोगे, आप ये कहोगे सुनो, join B E and extend it to A. समझे क्या? आपने स्टार्ट कहां से करी? बी से, कहां से गुजरी? ई से, तो ज्वाइन बी ई, और उधर थोड़ा रुक गए आप, आप आगे भी बढ़ गए, तो एक्सटेंड किया आपने कहां तक? ए तक। तो join B E and extend it to the point A. समझे? लिखो अगला स्टेप। देखो अब पिछले साल किया होगा मैंने ये, लेकिन देखो वर्ड टू वर्ड मैच कर रहा है, क्योंकि मैंने रटा नहीं है, मैंने टेक्निक यूज करी है ना, स्टेप्स लिखने की टेक्निक यूज करी है। देखो वर्ड टू वर्ड मैच किया, अभी जो मैंने आपको बताया मैंने देखा नहीं था नीचे क्या स्टेप, लेकिन मैच हो गया, ठीक है ना। तो आपको भी सालों साल ये टेक्निक याद रहे, है ना। अब आगे क्या हुआ? आगे कुछ नहीं हुआ, एंगल ही बन गया। तो एंगल जो बना उसका नाम क्या है? A B C. तो लास्ट स्टेप हमेशा यही होता है, thus angle A B C equal to sixty degree is the required angle, या फिर simply hence angle A B C equal to sixty degree. इसके आगे लिख दो is the required angle. यही एंगल हमको चाहिए था, इसी की तलाश थी, is the required angle. तो ना केवल आपको एंगल बनाना सिखाया मैंने बेटा, आपको स्टेप्स बनाने भी सिखाए हैं, और हर एक क्वेश्चन में आप ऐसे ही स्टेप्स बनाएंगे, इसी टेक्निक से बनाएंगे, तो चैप्टर खत्म होते होते आपको स्टेप्स बनाना भी आ जाएगा। ठीक है, बहुत सारे कंस्ट्रक्शन करने अभी इस चैप्टर के अंदर अपने को, एक और करेंगे फिर आज की छुट्टी करेंगे। ठीक है, सिक्सटी डिग्री के बाद अगला नंबर आता है वन ट्वेंटी डिग्री का। सिक्सटी डिग्री के बाद अगला नंबर आता है वन ट्वेंटी डिग्री का। तो अगला एंगल है वन ट्वेंटी डिग्री। ठीक है, बताऊंगा नहीं, आपसे बनवाऊंगा। चलो, आपको क्या बनाना है बेटा, आपको क्या बनाना है, कौन से डिग्री का एंगल बनाना है? वन ट्वेंटी डिग्री। अभी पहले कितना बनाया आपने? तो सिक्सटी का दुगना होता है वन ट्वेंटी, तो सिक्सटी के प्रोसेस को डबल कर दूं तो वन ट्वेंटी मिलेगा। लेट से मेरे को एक सौ अस्सी बनाना है, तो सिक्सटी का तीन गुना होता है एक सौ अस्सी, तो सिक्सटी के प्रोसेस को तीन गुना कर दूं तो एक सौ अस्सी मिलेगा। वो भी बनवाएंगे अभी, है ना। तो अभी हाल फिलहाल एक सौ बीस डिग्री बनाना है, तो एक सौ बीस डिग्री कैसे बनेगा बच्चे? सिक्सटी का दुगना करना पड़ेगा। इसका मतलब पहले सिक्सटी तक तो पहुंचो, उतना काम तो करो, जो सिक्सटी तक करना है वो तो करना ही है, करो, सिक्सटी तक पहुंचो सब लोग। बस वो फाइनल लाइन मत खींच देना, ए बी सी वाली फाइनल लाइन मत खींच देना, क्योंकि एक्चुअली सिक्सटी डिग्री नहीं बनाना मुझे, है ना, वन ट्वेंटी एक्चुअली बनाना है। बट आप सिक्सटी डिग्री तक पहुंचो एक बार।
ये इतने बड़े पहाड़ पे कैसे बना रहा है, तो बैक को पीछे रख देना। एग्जैक्ट बन रहा है तेरा कंस्ट्रक्शन इससे। कॉम्पस को हमेशा टॉप से पकड़ना चाहिए, ठीक है अहद। शुरुआत में दिक्कत आएगी क्योंकि जैसी जिसकी आदत लगी हुई है वैसे ही उसकी आदत को चेंज करने में टाइम लगता है, बट इस साल से ही ट्राई करोगे ना तो अगले साल तक आदत बैठ जाएगी। इस साल थोड़े बहुत मार्क्स कम आ गए कोई बात नहीं, अगले साल अच्छे आने चाहिए ना। तो कॉम्पस को हमेशा टॉप से पकड़ो, ऊपर से, और हल्के हाथ से आर्क काटना सीखो। सिक्सटी डिग्री तक हो जाए तो वहीं स्टॉप हो जाना और फिर मुझे बताना। हो गया सिक्सटी डिग्री तक, वेरी गुड, सिक्सटी डिग्री तक हो गया। मतलब वो एक्चुअली लाइन नहीं खींचनी आपको, बस सिक्सटी डिग्री की आर्क काट दी ना, जहां पे अपने को ई मिला था। क्या मिला था, मतलब यहां तक तो आ गए आप, है ना, यहां तक आ गए, ये लाइन नहीं खींची बस आपने, और आप यहां तक आ चुके हो। टेल मी, हाथ खड़े करो, कौन कौन आ चुका है यहां तक, ई तक? ओनली रुद्र बचा है। रुद्र भैया कैसे नए साल में ढीला पड़ रहा है? हम्म, स्पीड स्लो हो गई क्या नए साल में? आ गए यहां तक, ई मार्क कर दिया उसको। और अभी तो कॉम्पस वाली पेंसिल से कर रहा है, कल मत कर देना मेरे सामने, यहीं से उठा के मारूंगा। वाह, फिर अब एक सौ अस्सी बना दे, हो गया था। ओके, अब सुनो, डबल करना प्रोसेस, डबल करना है मतलब जो काम कर रहे थे उसको आगे बढ़ाना है, जो काम कर रहे थे उसको आगे बढ़ाना है। तो आपने क्या किया था, देखो आपने ये डी पॉइंट से स्टार्ट किया था, पता है आपको डी, पता है ये डी पॉइंट जो है कितने डिग्री पर है, बताओ चर्चित यहाँ पे, ये डी पॉइंट कितने डिग्री पे पता है? जीरो डिग्री पे। ये जीरो डिग्री, तो जीरो से साठ पे पहुंचे, तो साठ से कैसे पहुंचेंगे एक सौ बीस। भाई इसको मैं थोड़ा सा और एक्सटेंड कर देता हूं, अगर आपने एक्सटेंड नहीं किया तो आप भी इस आर्क को थोड़ा सा एक्सटेंड करेंगे आगे तक, है ना, मतलब इतना लेके आएंगे। तो आपने डी से ई इंटरसेक्ट किया, ई मिलाना, ई से वापस इंटरसेक्शन बना दो एक सौ बीस। प्रोसेस को आगे आगे एक्सटेंड कर दो, तो आगे एक्सटेंड किया तो साठ और साठ एक सौ बीस डिग्री। अब आप इसको एफ मार्क कर दो, क्या ही जा रहा है, हमारे बहुत सारे ए बी सी डी पड़ी है हमारे पास, कोई मना करेगा क्या हमको ए बी सी डी यूज करने में? और फाइनली हम क्या करेंगे, फाइनली बी से एफ को ज्वाइन करते हुए आगे एक्सटेंड करेंगे किसी ए नाम के पॉइंट तक।
ना? किसने कहा डॉटेड में बनाना है? पूरा पूरा फुल कंस्ट्रक्शन बनाना है। देखो मेरी बात सुनो, आपको एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है construct an angle of one twenty degree, तो वन ट्वेंटी डिग्री बनाने के लिए कहा है तो डॉटेड में क्यों बनाओगे? लेकिन एग्जाम में कुछ और क्वेश्चन है और उसके अंदर आप टेम्पररी बेसिस पे कोई एंगल बना रहे हो तो वो डॉटेड में बनेगा। ठीक है, समझ गए क्या? नहीं सुन रहा ना अभी, फिर कहेगा सर बता दो। Let's say कि मुझे एक लाइन सेगमेंट का मिड पॉइंट चाहिए, तो क्वेश्चन में थोड़ा ना कहा उसने कि आप परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाओ, उसने तो कहा था मिड पॉइंट निकालो, लेकिन वो मिड पॉइंट निकालने के लिए टेम्पररी बेसिस पे आपने परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाया, तो फिर उसको आप क्या करोगे, डॉटेड बनाओगे। जो मेन चीज है उसको फुल फॉर्म में बनाओगे। तो वन ट्वेंटी डिग्री नाप चौक करके बताओ बना कि नहीं बना। सबका एक आध डिग्री ऊपर नीचे चलेगा, बाकी ठीक है एग्जैक्ट। चलो अब स्टेप्स लिखो एग्जैक्ट, ट्राई करेंगे सब बच्चे अपने आप। सिक्सटी डिग्री तक के स्टेप्स तो वही चलेंगे, एक स्टेप एक्स्ट्रा या दो स्टेप एक्स्ट्रा और ऐड हो जाएगा। स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन हो गए रुद्र स्टेप्स। देखो बेटा आ जाओ, स्टेप्स कितने कितने हो गए। ये वन ट्वेंटी डिग्री का कंस्ट्रक्शन है, ये फेयर कंस्ट्रक्शन है ना, रफली मैंने करके बताया था पहले। देखो सबसे पहले आप सिक्सटी डिग्री के लिए सबसे पहले बीसी लाइन सेगमेंट ड्रॉ करोगे, तो पहला step will be draw line segment B C. फिर आप वही यूजिंग बी एस सेंटर और कोई भी रेडियस लोगे तो using B as centre and taking any radius comma cut an arc, और वो आर्क जो है बीसी को डी पे छुएगी, which intersects B C at the point D. यही बनाया सबने, ठीक है। डी के बाद फिर आप करोगे डी को सेंटर ले लोगे ना, यूजिंग डी एस सेंटर और पुरानी वाली रेडियस, तो taking the same radius, cut an arc जो पिछली आर्क को ई पे काटे, तो cut an arc which intersects the previous arc at the point E. यहां तक भी हो गया होगा, ई तक आ गए। अब इसी प्रोसेस को रिपीट कर दो, मतलब ये की यही स्टेप आएगी, देखो ये की यही स्टेप आएगी, कौन सी वाली, ये की यही स्टेप आएगी, बस डिफरेंस क्या होगा बताओ, ये की यही स्टेप आएगी, बस डी की जगह क्या लोगे अब आप, ई को सेंटर लोगे, सेम रेडियस लोगे, हाँ सेम या प्रीवियस भी ले लो। Cut an arc which intersects the, अब यहाँ पे प्रीवियस नहीं ले सकते लेकिन फर्स्ट आर्क, ठीक है, क्योंकि जब आप देखो मेरी बात सुनो, देखो ये लाइन खींची थी, ये आर्क खींची थी, अब जब आप मैं डी पे था, जब मैं डी पे था तो आपने ये आर्क जस्ट इससे पिछली आर्क है तो आपने प्रीवियस आर्क का नाम दे दिया इसको। लेकिन अब आप यहां से अगर आप कहते हो प्रीवियस आर्क, अब आप इसको कहते हो प्रीवियस आर्क, तो प्रीवियस आर्क तो ये खुद है, तो ये खुद से खुद पे थोड़ा ना काटनी है, इसी आर्क पे काटना है ना आपको, तो ये तो सबसे पहली आर्क हो गई, प्रीवियस नहीं हुई, तो आप क्या कहोगे, the first arc at the point F। ठीक है, समझ आया? तो fourth step will be using E S center and taking the same radius, cut an arc which intersects the first arc at the point F। अब F मिल गया, क्या करना है, F को ज्वाइन कहां तक, कहां से कहां, B से F, B F join करना है एंड एक्सटेंड करना है कहां तक, A तक। तो join B F and extend it to the point A, hence angle A B C equal to one twenty degree is the required angle. होते ही बताओ इतना काम हो गया, सबका हो गया, is the required angle. हो गया इतना काम शिका? ओके, अहद हो गया इतना काम, ओके। तो साठ से एक सौ बीस पे गए तो एक सौ बीस से एक सौ अस्सी भी जा सकते हैं, एक स्टेप और फर्दर करें, एक सौ अस्सी से फिर किस में जाएंगे, दो सौ चालीस, और दो सौ चालीस से वापस आ जाएं तो वापस तीन सौ साठ, यानी कि नहीं तीन सौ, बीच में तीन सौ, दो सौ चालीस से साठ जोड़ के तीन सौ, और तीन सौ से फिर वापस तीन सौ, यानी छह बार स्टेप को रिपीट करें तो जहां से शुरू हुए थे जीरो डिग्री पे वापस घूम के सर्कल कंप्लीट हो जाएगा। Is this clear? one eighty degree का बनाना होमवर्क है विथ प्रॉपर स्टेप्स। तो सी पार्ट है वन एटी डिग्री, वो आप घर से करके लो, और फिर कल अपन बाइसेक्टिंग एंगल शुरू करेंगे, यानी तीस डिग्री, पंद्रह डिग्री, साढ़े सात डिग्री, ये सब बनाना शुरू। तो सी पार्ट is homework, ठीक है ना? Okay, thank you so much for listening to us, have a nice day. बोल दे, एक लाइन बची है वैसे भी। Keep learning and bye bye.